तो हिंदी का हमारा पहला Practice Set है, तो हम Practice Set करते रहेंगे तो ज़्यादा आपका टाइम नहीं लगेगा, कुछ ही समय में हम सैंतीस क्वेश्चन देख लेंगे, इसमें हमारा पूरा रिवीजन भी हो जाएगा। तो ये हम डेली करेंगे, ठीक है। बाकी आप लोग कमेंट करके बताइएगा इसके बाद कि ये कैसा रहा, ठीक है, पहले एक बार देख लीजिए, ठीक है। तो Practice Set में हमारा पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन दे रखा है कि भाषा की मूल इकाई, भाषा की मूल इकाई क्या है। तो इसका पहला, हमारा पहला क्वेश्चन है कि भाषा की मूल इकाई क्या है। ऑप्शन है हमारा अक्षर, ध्वनि, संकेत और वाला वर्णमाला। तो इसका सही आंसर है ध्वनि। तो भाषा की मूल इकाई है ध्वनि, इसका सही आंसर है बी। तो भाषा की सबसे छोटी या मूल इकाई ध्वनि होती है और ध्वनि से बड़ा होता है अक्षर, ध्वनि से बड़ा होता है अक्षर और अक्षर से बड़ा होता है पदबंध, अक्षर से बड़ा होता है पदबंध और पदबंध से बड़ा होता है उपवाक्य, उपवाक्य से बड़ा होता है वाक्य, उपवाक्य से बड़ा होता है वाक्य। तो सबसे छोटी इकाई ध्वनि, फिर पदबंध, ध्वनि के बाद अक्षर, अक्षर के बाद पदबंध, पदबंध के बाद उपवाक्य, उपवाक्य के बाद बनता है वाक्य, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चयन करें जो विराम चिन्ह का युक्त वाक्य सही नहीं है, यानी किस शब्द में सही विराम चिन्ह का उपयोग किया गया है। तो पहला ऑप्शन हम देख रहे हैं कि सुख दुख उतार चढ़ाव, यहाँ पे एक दो तीन बार हो गया है, तो ये वाला तो हमारा वैसे ही गलत हो गया। उसके बाद हम देख रहे हैं यहाँ पे कि सुख दुख इसके बीच में होना चाहिए, तो इसके बीच में और उतार चढ़ाव के बीच में बीच चिन्ह होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे नहीं है। फिर सुख दुख के बीच में होना चाहिए, लेकिन नहीं है, तो ये भी गलत हो गया। फिर यहाँ पे डी वाला सही है, सुख दुख, फिर यहाँ पे है, फिर सुख दुख, तो ये वाला हमारा सही है, ठीक है। तो आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन है हमारा। क्वेश्चन नंबर तीन है हमारा कि निम्नलिखित में से संज्ञा के रूप में क्या प्रयोग किया गया है, सॉरी, तो क्वेश्चन नंबर तीन है हमारा यहाँ पे क्वेश्चन, सॉरी सॉरी सॉरी, तो हम आ जाते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर तीन है हमारा यहाँ पे कि निम्नलिखित वाक्यों में संज्ञा के रूप में क्या प्रयोग किया गया है। तो इसमें बताना है कि वह इनमें से एक को जानता है, इसमें बताना है कि इसमें कौन सा शब्द संज्ञा है, है वह इनमें या एक, ठीक है। इसमें बताना है कौन सा शब्द संज्ञा है। तो हम देख रहे हैं वह इनमें से एक को जानता है, तो हमारे ये वाला सही है, डी वाला सही है, एक हमारा जो है संज्ञा के रूप में प्रयोग हुआ है। कैसे, अगर हम यहाँ पे लिख दें कि वह इनमें से एक यानी राम, यहाँ पे हम लिख देते हैं राम, एक की जगह हम लिख देते हैं राम, वह इनमें से एक राम को जानता है, वह इनमें से एक वह इनमें से एक रमेश को जानता है, वह इन, इनमें से एक यहाँ पे कुछ भी लिखते थे सीता को जानता है, वह इनमें से एक लड़का को जानता है, वो इनमें से एक लड़की को जानता है। तो एक की जगह हम कुछ भी रखेंगे संज्ञा तो वो हमारा यहाँ पे बन जा रहा है, तो इसीलिए ये यहाँ पे एक जो है संज्ञा के रूप में प्रयोग हुआ है, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चार है हमारा, जो कि बेहद अच्छा क्वेश्चन है कि क्वेश्चन नंबर चार, सर्वनाम का भेद इनमें से कौन सा नहीं है। यानी चार ऑप्शन दे रखे हैं और इनमें हमें बताना है कि कौन सर्वनाम का भेद नहीं है। पहला गुणवाचक, दूसरा प्रश्नवाचक, तीसरा संबंधवाचक या चौथा ऑप्शन निजवाचक। तो हम देख रहे हैं ये जो ये वाला है गुणवाचक, ये संज्ञा का सर्वनाम का भेद नहीं है और बाकी सारे सर्वनाम के भेद हैं। तो हमको पता है कि सर्वनाम के छह भेद होते हैं। तो आपको पता होगा कि सर्वनाम के छह भेद होते हैं। एक तो होता है पुरुषवाचक, एक तो होता है पुरुषवाचक सर्वनाम, एक निज, एक निजवाचक होता है, एक अनिश्चयवाचक, एक अनिश्चय, एक सॉरी एक निश्चयवाचक, एक निश्चयवाचक, एक अनिश्चयवाचक, एक प्रश्नवाचक, एक संबंधवाचक। तो चार होते हैं। फिर से बता दूं आपको, पुरुषवाचक, निजवाचक, प्रश्नवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक, ठीक है। तो इसमें से ये ए वाला हमारा सही है, गुणवाचक कोई सर्वनाम नहीं है, ठीक है। आगे क्वेश्चन है कि क्रिया के अलावा, क्रिया के अलावा संज्ञा के लिंग के अनुसार किन शब्दों के रूप परिवर्तित होते हैं। क्रिया के अलावा संज्ञा के लिंग के अनुसार किन शब्दों के रूप परिवर्तित होते हैं। तो इसका सही आंसर है विशेषण के, इसका सही आंसर है विशेषण के, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे आप लोगों को एग्जाम्पल देके दिखाता हूँ कि विशेषण के रूप कैसे बदलते होते हैं। जैसे मैं कहता हूँ कि वह लड़का काला है, वह, वह लड़का, वह लड़का काला है। जब मैंने यहाँ पे लड़का का बात किया तो ये काला हो गया। मैं अगर कहूँ कि वह लड़की तो यहाँ पे काली हो जाएगी। जब लड़की की बात करूँगा तो वो काली हो जाएगी, ठीक है। जैसे वह जब यहाँ पे आया तो ये काला हो गया। जैसे राम, अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ कि राम क्या है, काला है, राम काला है, राम काला है, तो देखिए राम के हिसाब से ये काला हो गया, ये पुल्लिंग हो गया। अगर मैं कह दूँ सीता तो सीता यहाँ पे काली हो जाएगी, ठीक है। तो विशेषण भी संज्ञा के लिंग के अनुसार बदलता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे कि सोहन गांव का मकान देख रहा था, सोहन गांव का मकान देख रहा है, इस वाक्य में सॉरी, तो हमारा अगला क्वेश्चन है यहाँ पे हम देख लेते हैं। छः कह रहा है कि सोहन गांव का मकान देख रहा है, इस वाक्य में क्रिया का शब्द है, तो हम देख रहे हैं देख रहा है, ये, ये तो हो गया सोहन जो कि संज्ञा है हमारा, गांव भी हमारा संज्ञा हो जाएगा, मकान भी हमारा संज्ञा हो जाएगा, ठीक है। तो सोहन गांव देख रहा है, देख रहा है, ये हमारा क्रिया का रूप है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर सात कह रहा है कि मेरा बेटा हजारों में एक है, वाक्य में हजारों क्या है? हजारों क्या है? तो हजारों संज्ञा तो है नहीं, विशेषण भी नहीं है, क्रिया विशेषण भी नहीं है, तो ये अव्यय है, ठीक है। तो हजारों अव्यय है। आगे हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस विकल्प में सभी शब्द पुल्लिंग है? तो आप देख सकते हैं कि हमारी ग्रीवा अच्छी होती है, ग्रीवा सुंदर है, अच्छी, यानी ग्रीवा हमारा स्त्रीलिंग है, तो ये ऑप्शन कट गया। हम देख रहे हैं रौनक, उसकी बनावट अच्छी है, बनावट अच्छी है, ये भी स्त्रीलिंग है, तो ये भी गलत हो गया। हम देख रहे हैं जल, पतलून, पतलून जल गई, पतलून जल गई, यानी ये भी स्त्रीलिंग है, यानी ये भी ऑप्शन सही नहीं होगा। तो ये ऑप्शन हमारा केवल डी वाला ऑप्शन ऐसा है जिसमें सभी पुल्लिंग है। तो जब भी पुल्लिंग आपको पता करना हो या स्त्रीलिंग पता करना हो तो आपको क्या करना चाहिए, एक शब्द बना लेना चाहिए। जैसे ये गिरोह है तो गिरोह पकड़ा गया, पकड़ी गई नहीं होगा, पकड़ा गया, एक गिरोह पकड़ा गया, ठीक है। जैसे प्लेटफार्म पर ट्रेन, प्लेटफार्म बन रहा है, बन रही है नहीं, प्लेटफार्म बन रहा है, तो ऐसे आप शब्द बनाया करिए, ठीक है, तभी आपका होगा। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ, कह रहा है वचन के आधार पर असंगत शब्द छाटिए। वचन के आधार पर यानी कौन सा मेल गलत है? तो बिल्ली का बिल्लियाँ होता है, सही है, खंबा का खंबे होता है, सही है, रस्सी का रस्सियाँ होता है, लेकिन पेड़ का पेड़ों नहीं होता है, पेड़ का पेड़ ही रहता है, पेड़ का पेड़ ही रहता है, ठीक है। इसका बहुवचन सेम रहता, सेम रहता है, पेड़ का पेड़ ही होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी होगा, ठीक है। उसके बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर दस पे हम, कह रहा कि यदि नेहा परिश्रम करती तो परीक्षा में अवश्य उत्तीर्ण हो जाती। यदि नेहा परिश्रम करती तो परीक्षा में अवश्य उत्तीर्ण हो जाती। क्रिया काल का कौन सा, क्रिया का कौन सा काल है? ऑप्शन है हेतु, हेतु भूतकाल, आसन्न भूतकाल, अपूर्ण भूतकाल, संदिग्ध भूतकाल। तो इसका सही आंसर है ए वाला, हेतु हेतु भूतकाल, ठीक है। इसका सही आंसर है हेतु हेतु भूतकाल, ये हमारा सही आंसर है यहाँ पे। क्योंकि कोई भी कार्य जैसे अगर ये कहे कि वो जो है भूतकाल में होने की संभावना थी, यानी भूतकाल में हो गया होता लेकिन वो हुआ नहीं, तो उसे हेतु हेतु भूतकाल कहा जाता है, ठीक है। आगे हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह कि अकर्मक धातुओं से बनने वाला और सदैव एक वचन पुल्लिंग और अन्य पुरुष की क्रिया वाला वाच्य कौन सा है? अकर्मक धातुओं से बनने वाला और सदैव एक वचन और पुल्लिंग अन्य पुरुष की क्रिया वाला कौन सा है संभव है, ठीक है। तो इसका सही आंसर है भाववाच्य। तो भाववाच्य हमेशा हमेशा एक वचन में रहता है और ये पुल्लिंग होता है लेकिन यूज होगा एक ही वचन के रूप में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बारह चलते हैं, हमारा क्वेश्चन नंबर बारह यहाँ पे है।
क्वेश्चन नंबर बारह दे रखा है कि संज्ञा अथवा सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य के किसी दूसरे शब्द के साथ प्रकाशित होता है उसे क्या कहते हैं? संज्ञा अथवा सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य के किसी दूसरे रूप से, किसी दूसरे शब्द से प्रकाशित होता है उसे का, क्या कहते हैं? तो उसे कारक कहते हैं। तो सबको पता है उसे कारक कहते हैं, ठीक है। तो कारक आठ प्रकार के होते हैं, कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण, संबोधन। तो इसे कहा जाता है कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, अपादान से संबंध का की के अधिकरण में पर संबोधन है अरे, ठीक है। तो उसे संज्ञा और सर्वनाम को किसी दूसरे शब्द से जो संबंध होता है वो कारक के द्वारा होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह कि निम्नलिखित शब्द युग्म में तत्सम तद्भव असंगत है, यानी तो हमारा अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेरह कह रहा है कि निम्नलिखित शब्द युग्मों में तद्भव तत्सम असंगत है, यानी इसमें से एक गलत है, तो उस गलत का हमें बताना है। तो हम देख रहे हैं ऑप्शन नंबर बी देख लेते हैं, कुष्ठ का कोड़, यानी ये तद्भव है तत्सम, कुष्ठ कुट का टू कोड़ सही है, काष्ठ का कार सही है, छड़ का छिन सही है, लेकिन हम देख रहे हैं तत्सम और तद्भव पूछा है, तो ये हमारा हो गया तद्भव, ये हमारा हो गया तद तद्भव और ये तत्सम हो गया। ये ये भी सही है लेकिन ये तद्भव तत्सम हो गया और हमसे पूछा है पहले तत्सम रहना चाहिए, तो ये गलत है, ये पहले तद्भव दे दिया है, ठीक है। सही दोनों है लेकिन ये पहले तत्सम दे दिया, तत् तद्भव दे दिया है, हालांकि रहना चाहिए तत्सम, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर चौदह हमारा दे रखा है, निम्न निम्नलिखित में से निर उपसर्ग से बना शब्द नहीं है, यानी इन चारों में से कौन सा ऐसा शब्द है जो निर उपसर्ग से नहीं बना है? निकृष्ट, निर्भय, निर्वाह, निर्दोष। तो हम देख रहे हैं ये भी निर उपसर्ग से बना है, निर्धन भय, निर्धन अभय, निर्भय। फिर ये भी बना है निर्धन दोष, निर्दोष। फिर ये भी बना है निर्धनवा, निर्वाह, लेकिन ये नहीं बना है क्योंकि ये री से बना है, ये री से बना है, ठीक है, ये री से बना है, निकृष्ट से, रिधन कृष्ट, निर्धन कृष्ट, ये री से बना है, ठीक है। तो ये इसमें नीर उपसर्ग नहीं लगा है, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है हमारा, मिलाप शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो ये तो एकदम आसान है, मिलाप शब्द में आप प्रत्यय है, मिल धन आप, तो मिलाप शब्द में आप प्रत्यय दिया हुआ है, ठीक है। तो ये हमारा आसान है, मिलाप धन में आप प्रत्यय है। तो आगे क्वेश्चन नंबर सोलह हम देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस विकल्प में विलोम युग्म सही नहीं है, यानी किसमें विलोम युग्म सही नहीं है, ठीक है। तो हम देख लेते हैं औचक का अक्सर, औचक का अक्सर, ये हमारा सही है। डाबाडोल स्थिर, तो डाबाडोल मतलब होता है इधर उधर, मतलब स्थिर न होना, और स्थिर मतलब अस्थिर मतलब भी होता है स्थिर न होना, तो दोनों का मतलब सेम है, यानी ये गलत है, यानी ये, यानी ये हमारा गलत है। बाकी ये तीनों सही है। झिड़कना का पुचकारना, गाफिल का खबरदार। तो ये जो क्वेश्चन है ये प्रीवियस ईयर का किसी भी एग्जाम का मुझे लग रहा है हमने करा है, जब हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन कर रहे थे तो उसमें सेम क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, आग, आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह हमारा है अनिवार्य का विलोम। तो अनिवार्य का विलोम होता है जरूरी, ये तो होगा नहीं क्योंकि इसका मतलब भी यही है, पसंद भी नहीं होगा और गैर जरूरी भी नहीं होगा। तो वैकल्पिक, अनिवार्य का वैकल्पिक यानी वैकल्पिक है, आप करें या ना करें ये आपके ऊपर है, अनिवार्य का वैकल्पिक। ठीक है, फिर हमारा अगला क्वेश्चन है कि कंदर्प, पंचसर और पुष्पंधवा यह निम्नलिखित में से किसके पर्यायवाची हैं। ठीक है, तो ये हमारा सही आंसर है इसका ये वाला कामदेव। तो पुष्पंधवा, कंदर्प, पंचसर ये हमने कर लिया, ये कामदेव के पर्यायवाची हैं। बाकी उसके बाद बात करें कि गौरी सुत, तो आप लोगों को पता ही होगा कि गौरी सुत गणेश जी को कहते हैं, ये गणेश जी की पर्यायवाची है। फिर यक्षराज, ये तो कुबेर जी की पर्यायवाची है। फिर वंशीधर, आप लोगों को पता होगा कि गिरधर गोपाल वंशी कौन धारण करते हैं। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा उन्नीस है कि आनंद शब्द का उचित पर्यायवाची शब्द क्या है। आनंद का उचित पर्यायवाची, तो प्रमोद का अचल मतलब ये तो होगा नहीं। और उसके बाद ये इसका सही आंसर है मोद और हर्ष। मोद का अर्थ भी आनंद होता है और हर्ष का अर्थ भी आनंद ही होता है। ठीक है, आगे क्वेश्चन नंबर बीस है हमारा कि निम्नलिखित में से अंतर का अर्थ नहीं है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, कह रहा है कि कौन सा अंतर का अनेकार्थी शब्द नहीं है, यहाँ पे अनेकार्थी शब्द पूछा है, मतलब कौन सा अंतर का अनेकार्थी नहीं है ये कहने का मतलब है। तो दूरी मतलब भी अंतर होता है। ठीक है, पूछते हैं कि उसके बीच में कितनी दूरी है, जैसे अंतर कितना है, दो दूरियों के बीच अंतर पूछता है, तो दूरी मतलब भी अंतर होता है। फिर शेष मतलब भी अंतर होता है, हम कहते हैं कि इन दोनों बीच में कितना गैप है, कितना अंतर है, तो शेष मतलब वही होता है। और हृदय मतलब भी अंतर होता है, नहीं बोला जाता है कि अंतर्मन से, अंतर्मन से मैं ये बात बोल रहा हूँ, तो हृदय मंत्र भी अंतर होता है, लेकिन आकाश नहीं है, तो आकाश हृदय का, सॉरी आकाश अंतर का अनेकार्थी शब्द नहीं है। आगे क्वेश्चन नंबर इक्कीस दे रखा है कि संज्ञा और विशेषण की दृष्टि से कौन सा युग्म असंगत है, यानी कौन सा गलत है। तो संज्ञा और संज्ञा से उसका विशेषण बनाया गया है, तो ईश्वर का ईश्वरी होता है, ये सही है। कुल का कुलीन हमारा सही है। झगड़ा का झगड़ालू होता है, ईश्वर का ईश्वरी होता है, सही है, ईश्वरी, ईश्वरी शक्ति। कुलीन का कुलीन लोग, झगड़ा का झगड़ालू औरत, अज्ञान का अज्ञानी हो गया, ना कि अज्ञानता होगा, अज्ञान का अज्ञानी होगा, ठीक है। जिसके बाद हम कुछ भी लगा दें, अगर उसके बाद वो शब्द बन रहा है, जैसे अज्ञान का अज्ञानता व्यक्ति तो गलत हो रहा है ना, अज्ञानी व्यक्ति लगाएंगे तभी सही होगा, तो अज्ञान का अज्ञानी होगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस में, जो मुकदमा दायर करता है उसे वादी कहते हैं, जो मुकदमा दायर करता है उसे वादी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस कि किसी व्यक्ति या सिद्धांत का समर्थन करने वाला अनेक पद के लिए एक शब्द। किसी व्यक्ति या सिद्धांत का समर्थन करने वाला, किसी व्यक्ति या सिद्धांत का समर्थन करने वाला उसके लिए एक शब्द, तो इसका सही आंसर अनुयायी। नहीं बल्कि कि वो हमारा अनुयायी है, यानी उसे हम फॉलो करते हैं। नहीं बोलते थे कि बौद्ध धर्म के अनुयायी, गौतम बुद्ध के अनुयायी, ये बोलते हैं तो वो मतलब अनुयायी मतलब जो लोग उन्हें फॉलो करते हैं, ठीक है। आगे हमारा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा स्वर संधि का भेद नहीं है, कौन सा स्वर संधि का भेद नहीं है। तो हम यहाँ पे जानते हैं कि स्वर संधि के कितने भेद होते हैं, गुण संधि, गुण संधि, दीर्घ संधि, मतलब हल संधि कोई संधि नहीं है। इसके जो स्वर संधि के भेद हैं वो यहाँ पे सही आंसर है हल संधि, यानी ये हल संधि का भेद नहीं है। जो स्वर संधि के भेद होते हैं वो होता है दीर्घ संधि, गुण संधि, अयादि संधि, वृद्ध संधि, यण संधि, पांच प्रकार के होते हैं। दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, अयादि संधि, यण संधि, ठीक है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस पे हम चलते हैं। कह रहा कि यथाशक्ति में कौन सा समास है, यथाशक्ति में समास, तो हमको पता है कि जो यहाँ पे यथा लगा है वो उपसर्ग है, तो तो हमारा क्वेश्चन दे रखा है, सॉरी, यथाशक्ति में समास, तो हमें यथाशक्ति में समास बताना। तो हम देख रहे हैं यहाँ पे यथाशक्ति में यथा लगा है जो कि हमारा उपसर्ग है, और पहले उपसर्ग लगता है अव्यय समास में, अव्यय समास में उपसर्ग लग जाता है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी अव्यय समास, ठीक है। आगे क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य अशुद्ध है, यानी वो कौन सा शब्द है जो गलत है। तो भारत के इतिहास में पंद्रह अगस्त को बहुत महत्व है, भारत के इतिहास में पंद्रह अगस्त का बहुत महत्व है, सही है। रात का, रात उसका प्राण पखेरु उड़ गया, अब इसको देखते हैं। आज भी लाल बहादुर शास्त्री जी को याद किया जाता है, सही है। क्या आप मेरे साथ चलेंगे, सही है, लेकिन ये वाला हमारा गलत है। रात उसका प्राण पखेरु उड़ गया, रात उसके होगा, उसका नहीं होगा, यहाँ पे उसके होगा, उसका नहीं होगा, उसके होगा, ठीक है। आगे चलते हैं, तो यहाँ पे पूछा है हमारा कि करुण रस का स्थायी भाव, करुण रस का स्थायी भाव, करुण रस का स्थायी भाव हमें बताना है। तो इसका करुण रस का स्थायी भाव होता है शोक, तो हमको पता होता है करुण रस का स्थायी भाव होता है शोक, करुण मतलब विलाप करना, वियोग करना, ठीक है।
आगे क्वेश्चन में पूछा है हमारा यहाँ कि छंदों की गणना किससे की जाती है? छंदों की गणना किससे की जाती है? शब्द और वर्ण से गलत है, धातु स्वर से गलत है, वर्ण और मात्रा से। शब्दों की गणना वर्ण और मात्रा से की जाती है, तो ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। तो चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर उनतीस। क्वेश्चन नंबर उनतीस दे रखा है, शेष महेश नरेश दिनेश सुरेश जाहि निरंतर पावे में कौन सा समास है? उपमा तो है नहीं, रूपक तो है नहीं, इन दोनों में से हम देख लेते हैं तो अतिशयोक्ति भी नहीं है, तो यहाँ पे अनुप्रास है, क्योंकि यहाँ पे स स स स स वर्ड की कई बार आवृत्ति हुई है, तो ये अनुप्रास अलंकार है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीस हमारा दे रखा है कि देरीदा का जन्म कहाँ हुआ था? देरीदा का जन्म कहाँ हुआ था? तो देरीदा का जन्म अल्जीरिया में हुआ था। देरीदा का जन्म अल्जीरिया में हुआ था, 1930 में हुआ था। देरीदा का जन्म अल्जीरिया में 1930 में हुआ था, ठीक है। देरीदा का जन्म अल्जीरिया में 1930 में हुआ था। आगे हम देख लेते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन है कि यहाँ पे दे रखा है हमारा कि असरफियाँ लूटे और कोयले पर मुहर, असरफियाँ लूटे और कोयले पर मुहर, इसका सही आंसर क्या, क्या होगा? बड़े बड़े खर्चों पर ध्यान न देना, छोटे खर्चों में कंजूसी। बड़े बड़े खर्चों पर ध्यान न देना, छोटे खर्चों में कंजूसी, तो यही हमारा सही है। यानी असरफियाँ लूटे और कोयले पर मुहर, यानी असरफियाँ लुटाए लूटे और कोयले पर मुहर, तो बड़े बड़े खर्चों पर ध्यान न देना और छोटे खर्चों में कंजूसी दिखाना, तो ये सही है। आगे क्वेश्चन नंबर बत्तीस दे रखा है हमारा कि बहुत कंजूसी करना, बहुत कंजूसी का आशय व्यक्त करना, तो बहुत कंजूसी करने का मतलब है चमड़ी जाए पर दमड़ी ना जाए, तो ये वाला सही है, चमड़ी जाए पर दमड़ी ना जाए, चमड़ी जाए पर दमड़ी ना जाए। क्वेश्चन नंबर तैंतीस देख लेते हैं। कह रहा है कि इनमें से कौन सा हिंदी साहित्य का काल विभाजन नहीं है? इनमें से कौन सा हिंदी साहित्य का काल विभाजन नहीं है? तो इसका ऑप्शन नंबर तैंतीस है, तो आधुनिक काल इसका विभाजन किया गया है, भक्ति काल, रीति काल, लेकिन संयुक्त काल कोई भी काल ऐसा नहीं है जिसे हम संयुक्त काल कहते हैं। तो, तो आधुनिक काल, भक्ति काल और रीति काल ये विभाजक है, लेकिन कोई भी ऐसा काल नहीं जिसे हम संयुक्त काल बोलते हैं, तो ये वाला गलत है। तो चार कालों में बांटा गया, एक तो आदि काल, चार कालों में बांटा गया, मैं बता देता हूँ। एक तो आदि काल, एक, एक तो आदि काल, यहाँ पे आदि काल नहीं दे रखा है, एक तो आदि काल, एक तो आदि काल, एक तो भक्ति काल, एक तो रीति काल, एक आधुनिक काल। तो आदि काल एक हज़ार पचास से तेरह सौ पचहत्तर, और जो भक्ति काल है ये तेरह सौ पचहत्तर से सत्रह सौ तक, रीति काल सत्रह सौ से उन्नीस सौ तक, और भक्ति काल उन्नीस सौ से अब तक, ठीक है।
तो अब हमारा जो आ गया है वो आ गया है हमारा गद्यांश। तो एक बार पढ़ लेते हैं कि मेरे एक मेरे एक मित्र बड़े विद्वान, स्पष्टवादी और नीतिवान हैं। वो इस राज्य के बहुत प्रतिष्ठित नागरिक हैं। उनसे मिलने से सदा नई स्फूर्ति मिलती है। यद्यपि वह अवस्था से मुझसे छोटे हैं तथापि मुझे सदा सम्मान देते हैं। इस देश में यह एक अच्छी बात है कि सभी प्रकार अच्छी बात है कि सब प्रकार से हीन होकर भी यदि आ कोई उम्र में बड़ा हो तो, तो कोई उम्र में बड़ा हो तो ये काफ़ी बड़ा है यार, पढ़ना ही पड़ेगा। थोड़ा सा आदर पाया जाता है, मैं भी पा जाता हूँ। मेरे इस मित्र की कोशिश थी कि इस देश की दुर्दशा देखते हुए भी मैं कुछ कह नहीं रहा हूँ, अर्थात इस दुर्दशा के लिए जो लोग जिम्मेदार जिम्मेदार हैं जो लोग जिम्मेदार हैं उनकी भर्त्सना नहीं कर रहा हूँ। यह एक भयंकर अपराध है। कौरवों की सभा में भीष्म ने द्रौपदी का भयंकर अपमान देखकर भी जिस प्रकार मौन धारण किया था, वैसे ही मैं कुछ और मेरे जैसे कुछ अन्य साहित्यकार चुप्पी साधे हुए हैं। भविष्य में इसे उसी तरह क्षमा नहीं करेगा जिस प्रकार से भीष्म पितामह को क्षमा नहीं किया गया। थोड़ी देर तक भवीभूत होकर मैं सुनता रहा और मन में पापबोध होकर भी एहसास हुआ कि सोच एहसास हुआ, सोचता रहा कुछ करना चाहिए, नहीं तो भविष्य क्षमा नहीं करेगा। वर्तमान की वर्तमान में कौन क्षमा कर रहा है। काफ़ी देर तक मैं परेशान रहा, चुपचाप रहा, ठीक नहीं लगा, ठीक नहीं है। कमबख्त भविष्य कभी माफ़ नहीं करेगा, कमबख्त भविष्य कभी माफ़ नहीं करेगा, ठीक है। उसकी सीमा नहीं करेगा, उसकी सीमा भी तो कोई नहीं है। पाँच हज़ार वर्ष बीत गए और अब तक भीष्म पितामह को क्षमा नहीं किया गया। भविष्य विकट असहिष्णु है। काफ़ी देर बाद भ्रम दूर हुआ। मैं भीष्म नहीं हूँ। अगर हिंदी में लिखने वाला कोई भीष्म हो जाता है तो मुझे कौन पूछता है। बहुत ज्ञानी गुणी पड़े पड़े हैं, भरे पड़े हैं, मुझसे अवस्था में, ज्ञान में, प्रतिष्ठा में बहुत आगे हैं। मुझे कोई डर नहीं है भविष्य नामक महातरुण से। अज्ञात मुझे किसी गिनती में लेने वाला नहीं है, ठीक है। डरना हो तो वे लोग डरे जिनकी गिनती हो हो सकती है। तुम क्यों घबराते हो मनराज, तुम तो न तीन में न तेरह में। बड़ी राहत मिली इस यथार्थ बोध से, ठीक है। अब हम देख लेते हैं अपने क्वेश्चन को। तो क्वेश्चन नंबर चौंतीस है हमारा, कह रहा है कि तीन में न तेरह में मुहावरे का अर्थ क्या है। तीन में न तेरह में मतलब है किसी भी गिनती में न आना, यानी ना इधर का ना उधर का, किसी भी गिनती में न आना। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है भत्सरना करना। इसका सही आंसर है निंदा और तिरस्कार करना। भत्सरना का मतलब है निंदा और तिरस्कार करना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है लेखक की परेशानी का क्या कारण था। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर ए, लेखक और उनके जैसे साहित्यकारों को भविष्य में कभी क्षमा नहीं करेगा, जैसे भीष्म को आज तक क्षमा नहीं किया गया, ठीक है। आगे क्वेश्चन नंबर सैंतीस हमारा, भीष्म पितामह को क्षमा क्यों नहीं किया गया।
इसका सही आंसर है कौरवों, देख लेते हैं, कौरवों की सभा में भीष्म ने द्रौपदी का भयंकर अपमान देखकर भी मौन धारण कर लिया, यानी यही वाला सही है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। तो ये हो गया हमारा सैंतीस हिंदी के प्रैक्टिस सेट सैंतीस क्वेश्चन। तो कैसा रहा कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है।